तो बच्चों आज का हमारा टॉपिक है consumer price index. Consumer price index को समझने से पहले आप मुझे एक बात बताओ कि हमारी सोसाइटी के अंदर सारे एक जैसे लोग हैं या डिफरेंट हैं? ऑब्वियसली आप कहोगे कि हाँ मैम डिफरेंट है। फिर मैं कहूँगी कि अगर एक ऑफिस में एक ही लेवल पे डिफरेंट लोग काम कर रहे हैं, डिफरेंट एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, दो कोलीग हैं, क्या उनका कंजम्पशन पैटर्न सेम होता है? फिर आप कहेंगे कि नहीं मैम नहीं होता। सही बोल रही हूँ ना? Because कई ज्यादा स्पेंडथ्रिफ्ट होते हैं और कई ज्यादा या कई लोग सेव ज्यादा करते हैं, कई माइजर्स होते हैं। मैं ठीक कह रही हूँ ना? तो that means, that means सबका कंजम्पशन पैटर्न डिफरेंट होता है, चाहे वो सेम भी अर्न कर रहे हैं, चाहे वो सेम भी अर्न कर रहे हैं, उनका कंजम्पशन पैटर्न डिफरेंट है। That means उनकी परचेजिंग पावर पे भी डिफरेंटली अफेक्ट होगा जब price में चेंज आएगा। क्या कहा मैंने? जब price में चेंज आएगा तो उनके परचेजिंग पावर पे भी अलग-अलग अफेक्ट आएगा। तो इस चीज को समझने के लिए हमारे पास एक स्पेशल टाइप का index है और उसका नाम है consumer price index, जिसका दूसरा नाम कॉस्ट ऑफ लिविंग index भी होता है और इसका तीसरा नाम कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडिसेस भी होता है। ओके, तो बच्चों हम consumer price index को डिफाइन कैसे करेंगे? देखिए यहाँ पे इसको कैसे डिफाइन किया गया, एक मिनट। इसको हमने डिफाइन किया, it is the, it is the index number which measures, जो क्या मेजर करता है? एवरेज चेंज। क्या मेजर करता है? Average change. On an average कितना फर्क पड़ा, किसके अंदर पड़ा? प्राइजेस में पड़ा। जो प्राइजेस एक स्पेसिफिक class ऑफ consumer पे कर रही थी, किसके लिए पे कर रही थी? फॉर गुड्स एंड सर्विसेज के लिए पे कर रही थी।
जो वो कंज्यूम कर रहे थे इस पर्टिकुलर ईयर के अंदर, करंट ईयर के अंदर, as compare to base year, क्योंकि कंपैरिजन हम किससे करते हैं? बेस ईयर से। तो दोबारा से, it is the index number, consumer price index क्या है? It is the index number which measures average change. किस चीज में? In prices paid by specific class of consumer. किस चीज के लिए? गुड्स एंड सर्विसेज जो वो कंज्यूम कर रहे हैं करंट ईयर के अंदर, comparison with the base year. Okay, अब बात आई कि क्या consumer price index एक ही होता है? नहीं बच्चों, different type of groups of consumer के लिए डिफरेंट टाइप के index बनते हैं। जनरली जो consumer ग्रुप्स के लिए हम index बनाते हैं उसमें एक है इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, उनके लिए बनाया जाता है <clears throat> जिसको हम I W से डिनोट करते हैं। फिर हम बनाते हैं अर्बन नॉन मैनुअल एम्प्लॉयज के लिए, और उसके अलावा इसको हम शॉर्ट फॉर्म देते हैं यू एन एम ई। उसके अलावा हम बनाते हैं एग्रीकल्चरल लेबरर्स के लिए। किसके लिए? एग्रीकल्चरल लेबरर्स के लिए, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म कह रहे हैं A L, A L, agricultural labourers. एक सेकेंड बच्चों, इसके बाद मैं आपको बताने जा रही हूँ कंस्ट्रक्शन करते कैसे हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ, एक second, index, consumer price index. बच्चों सबसे पहले पता है क्या करना है आप लोगों को? आपको सबसे पहले आपने सेलेक्ट करने हैं consumer class को। हमने क्या करना है? सिलेक्शन करनी है किस चीज की? consumer class की। भैया मैंने आपको ये कहा कि डिफरेंट टाइप के लोग हैं, डिफरेंट टाइप का वो कंज्यूम करते हैं, तो हमें जो consumer price index बनाना है वो किस class के लिए बनाना है? हम किसके लिए बना? इंडस्ट्रियल लेबरर्स के लिए बनाना चाहते हैं, हम गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए बनाना चाहते हैं, हम टीचर्स के लिए बनाना चाहते हैं, या फिर हम एग्रीकल्चरल लेबरर्स के लिए बनाना चाहते हैं। तो सबसे पहला काम क्या करना है आपको कंस्ट्रक्शन के अंदर, आपको वो consumer class सेलेक्ट करनी है जिसके लिए आपको consumer price index बनाना है। हो गया यहाँ पे। सेकंड काम आपको क्या करना है, उसके बाद आपने उस, आपने जो सेलेक्ट किया है उसके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। इंफॉर्मेशन किसके रिगार्डिंग, उनके फैमिली बजट के रिगार्डिंग कि वो लोग क्या कंज्यूम करते हैं। पहली चीज के type of goods they consume, commodities they consume, वो क्या कंज्यूम कर रहे हैं। अब इसके अंदर क्या क्या आ जाएगा, अब वो डिफरेंट टाइप की कमोडिटीज कंज्यूम कर सकते हैं, जैसे कि वो क्या कर सकते हैं, वो क्या खा रहे हैं, food,
ma'am ये consumer लिखा है।
commodities they consume, okay thank you, ठीक है। वो फूड कंज्यूम कर रहे हैं, वो क्लोथ कंज्यूम कर रहे हैं, वो फ्यूल और लाइट कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा वो हाउस रेंट दे रहे हैं या खुद के हाउस में रह रहे हैं। अब अगर खुद के हाउस में रह रहे हैं तो वो कितना टैक्स भर रहे हैं, एजुकेशन का लेवल क्या है उनका, उनकी हेल्थ स्टैंडर्ड क्या है, वो हेल्थ के ऊपर खर्चा कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये सारी चीजों के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। दूसरी चीज इसी के अंदर क्वांटिटी कितनी कंज्यूम कर रहे हैं, क्वांटिटी दे कंज्यूम। बच्चों सपोज अगर वो कुकिंग ऑयल कंज्यूम करते हैं अपने किचन के अंदर, देसी घी, तो वो कितना देसी घी कंज्यूम कर रहे हैं ये भी आपको करना है, ठीक है। ये थ्योरेटिकल पार्ट के अंदर आएगा सारा, न्यूमेरिकल के अंदर ऐसा कुछ नहीं होना, स्टेप है ये वाले नहीं है, वो सिर्फ ये न्यूमेरिक, ये थ्योरेटिकली आपको ऐसे सिखाया जाएगा। तीसरी चीज, जो आप गुड्स देख रहे हो, जो आप क्वांटिटी ले रहे हो जिस चीज की, उसका price क्या चल रहा है, prices, <clears throat> sorry, prices of the goods concerned, मतलब जो हम जिसकी बात कर रहे हैं, हम सारे गुड्स तो लेंगे नहीं ना, हम मेन मेन गुड्स लेंगे, ठीक है। फिर हमने बात की फोर्थ चीज कि लोग पैसा कितना लगाते हैं उस पे, मनी दे स्पेंट ऑन,
मैम आपने फिर से नंबर लिखा ऊपर।
अरे बाबा वो फ्लो फ्लो में बन जाता है, मनी दे स्पेंट ऑन किसके ऊपर, these goods and services.
<clears throat> ठीक है, तो ये चार चीजों के रिगार्डिंग मेन इंफॉर्मेशन हमारी गैदर होगी। तो हमने पहले दो स्टेप क्या किए, पहला हमने consumer class सेलेक्ट की, ये वाली, फिर हमने इंफॉर्मेशन इकट्ठी की उनकी फैमिली बजट के रिगार्डिंग। फिर तीसरी चीज हम क्या करने वाले हैं, हम क्या करने वाले हैं, बेस ईयर को सेलेक्ट करने वाले हैं, that is choice of base year. और आपको मालूम है एक बेस ईयर एक ऐसा ईयर होता है जिसके हाथ कंपैरिजन होता है, तो वो बेस ईयर ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर ज्यादा अप डाउन्स ना हो, स्टेबल ईयर होना चाहिए वो हमारा। फिर उसके बाद हमने क्या किया, इंफॉर्मेशन ली हमने प्राइजेस के रिगार्डिंग, क्या price चल रहे हैं, इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग प्राइजेस। ठीक है, कि हमने जो आइटम्स ली हैं उस पर्टिकुलर आइटम्स एक पर्टिकुलर रीजन के अंदर उनका price क्या चल रहा है, क्योंकि बेटा डिफरेंट रीजन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस चल रहे होते हैं, तो जिस जगह पर वो पर्सन रह रहा है उसके एरिया के अंदर वो price कितना चल रहा है जो वो पे करता है। और फिर हमने वेटेज की बात की। वेटेज का मतलब क्या है यहाँ पर? वेटेज का मतलब है कि इंपॉर्टेंस कितनी है वेरियस आइटम्स की, जो हमने आइटम्स कंसीडर की हैं डिफरेंट class ऑफ पीपल की के लिए। ठीक है, तो हमें उसके अकॉर्डिंग वेटेज देखनी पड़ेगी और उसके अंदर हमने फिर हमें वेटेज दो टाइप से ले सकते हैं, क्वांटिटी वेट और दूसरी साइड आई हमारी एक्सपेंडिचर वेट। क्वांटिटी वेट और एक्सपेंडिचर वेट, तो ये दो टाइप की वेट हम लेंगे <clears throat> इसके अंदर। ठीक है, अब तुम कहोगे कि मैम ये एक्सपेंडिचर वेट क्या होता है? बच्चों हमारा ये जो वेटेज है ये टोटल खर्चे के अकॉर्डिंग कितने प्रोपोर्शन के अंदर आता है, तो उसके हिसाब से हम लेते हैं एक्सपेंडिचर वेट। और क्वांटिटी वेट क्या होता है? जो वेट्स होते हैं टोटल क्वांटिटी के अकॉर्डिंग प्रोपोर्शन निकाला जाता है तो वो क्वांटिटी वेट है, खर्चे के अकॉर्डिंग निकाला जाए तो वो एक्सपेंडिचर वेट्स होते हैं। तो ये हमारे कुछ स्टेप्स थे in the construction of consumer price index. अब आगे आता है इसके अंदर methods, methods of constructing consumer price index, methods of constructing consumer price index.
इसमें हमारे दो मेथड आ रहे हैं। पहला मेथड है एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड और दूसरा आता है इसके अंदर फैमिली बजट मेथड। पहला क्या है? एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड। दूसरा क्या है? Family budget method. बच्चों ध्यान से सुन लो, समझ लो। जो पहला मेथड है ना एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड, इसमें वही फॉर्मूला लगना है जो लेस्पियर के अंदर आपने यूज किया था। तो CPI consumer price index यहाँ किसके इक्वल हुआ? Sigma P one Q zero upon sigma P zero Q zero into hundred. और फैमिली बजट मेथड के अंदर हमारा फॉर्मूला यूज होगा कौन सा? Weighted average of price relative, जो sigma P W by sigma W किया था ना हमने, वो वाला फॉर्मूला हमारा फैमिली बजट मेथड के अंदर यूज किया जाएगा। ओके, और आपको पता ही है इसके स्टेप्स क्या होते हैं sigma P W by sigma W के। तो इसके अकॉर्डिंग एक क्वेश्चन आप करेंगे, वो क्या है मैं आपको सब कुछ बता रही हूं। यहाँ पे वैल्यूज हमें दिया है क्यू जीरो, वो है five one two four five forty ten and one. हमें दिया है P zero twenty four sixteen twelve five four one two twenty. फिर आया P one thirty twenty eighteen six point two five five one point five zero two point five zero और ट्वेंटी फाइव। आपको क्या करना है, आपको ये वाला क्वेश्चन दोनों मेथड से सॉल्व करना है और <clears throat> दोनों से ही सेम आंसर आएगा। मैं आंसर लिख रही हूं, that is 130.71 is the answer. Match it, do it accordingly. ठीक है, thank you.